हेलो फ्रेंड्स तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। मैं हूं सरिता और बहुत बहुत welcome करती हूं आप सबका Ranchi vlogger sarita में। तो फ्रेंड्स, ये मेरी सुबह की शुरुआत है झाड़ू लगाते हुए। मैं आपको ये ज़्यादा क्लिप नहीं दिखाऊंगी क्योंकि ये नॉर्मल सी बात है, सभी अपने घर में झाड़ू लगाते ही हैं। अब मैं आज डायरेक्ट नहीं आई हूँ क्योंकि मेरी तबीयत कुछ ख़राब है। मैंने वैक्सीन ली थी कल, इसलिए आज मेरी, मुझे थोड़ा सा बुखार आ चुका है और तबीयत थोड़ी सी ख़राब है। तो यहाँ पे मैं झाड़ू वाड़ू लगा के साफ़ सफाई करके उसके बाद मैं चली गई थी ब्रेकफास्ट बनाने और ब्रेकफास्ट में मैंने आलू पराठा बनाया था। तो उसकी रेसिपी मैं शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि ये नॉर्मल सी आलू पराठा तो सभी के घर में बनती ही है, तो इसलिए मैंने सिर्फ इसकी क्लिप ली थी और इसकी रेसिपी मैं शेयर नहीं कर रही हूँ। जहाँ पे वैक्सीनेशन हुआ था मेरा, वो आर्मी कैंप है। आर्मी कैंप में मेरा वैक्सीनेशन हुआ था, तो मैंने वहाँ का क्लिप लिया था, बट कुछ सिक्योरिटी रीजंस की वजह से मुझे वो क्लिप हटानी पड़ रही है। और मेरे हस्बैंड ने बोला कि नहीं, ये सब जो आर्मी कैंप की क्लिप है वो हम लोग नहीं डाल सकते हैं ब्लॉग में या अपनी वीडियो में यूट्यूब पे। तो बस मैंने वो सारी क्लिप हटा दी है, बस एंट्री की है यहाँ पे। और जहाँ पे हम लोग बैठे हुए थे अंदर में वैक्सीन लेने के लिए, काफ़ी लेडीज़ भी थी वहाँ पे। और, और मैंने ये क्लिप इसलिए ली है क्योंकि यहाँ पर दो बच्चियाँ थी, वो खेल रही थी। देखिए कैसे बच्चे जो होते हैं मन के सच्चे होते हैं और वो बिल्कुल सारे ख़तरों से अनजान होते हैं। और देखिए मगन होकर खेल रहे हैं कोविड के ख़तरों से अनजान। कोरोना काल में तो काफ़ी बहुत सारा नुकसान हो चुका है लोगों के जान का और बिजनेस वगैरह का भी। बट देखिए बच्चे कितने मन के सच्चे होते हैं, बिल्कुल दुनियादारी से और मुसीबतों से अनजान होते हैं। और यहाँ पे वो मज़े से खेल रहे थे, तो मैंने उनकी थोड़ी सी क्लिप ले ली। और थोड़ा सा हॉल में अंधेरा अंधेरा था, इसलिए अच्छे से क्लियरिटी नहीं आई है। और वैक्सीन लेने के बाद फिर मैं आ गई थी घर और यहाँ मैंने बनाया सब्जी ओल का। जी हाँ, ये हम लोग इसे ओल बोलते हैं, बट मेरी एक सब्सक्राइबर हैं राध्या केसु, उन्होंने मुझे बताया था कि इसे जिमीकंद भी बोला जाता है। तो thank you Radhya, और आपने मुझे बताया इसका नाम जिमीकंद। तो मैंने इसे यहाँ पे बना लिया था। और ये जैसे हाथ में डायरेक्ट छूने से थोड़ी सी हाथ में खुजली हो जाती है, तो मैं इसे डायरेक्ट नहीं छूती हूँ, थोड़ा सा हाथ में कुछ प्लास्टिक वगैरह कवर करके उसके बाद ही मैं इसे छूती हूँ। और चाकू से काटने में तो काफ़ी मुश्किल होती है इसे, एक बड़ा सा ही हो ले लिया था मैंने, तो काफ़ी मुश्किल हुई। और फिर मैंने इसकी सब्ज़ी बनाई थी, सब्ज़ी तो काफ़ी टेस्टी बनी थी इसकी।
और दिन के खाने के बाद फिर मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ही ख़राब होने लगी वैक्सीन की वजह से। तो मैंने रात में खाना नहीं बनाया और सभी को बोल दिया कि आप लोग जाके प्लीज़ बाहर खा लीजिए कुछ भी, क्योंकि बिल्कुल भी मेरा मन नहीं था खाना बनाने का और बिल्कुल बेड से उठने का। तो मैंने तीनों को भेज दिया ट्विंकल आदर्श और उनके डैडी, ये तीनों ही चले गए बाहर खाने के लिए और मेरे लिए कुछ क्लिप निकाल कर ले आए कि देखिए मम्मी हमने ये सब खाया था और मुझे <laughs> दिखा के फिर ललचा रहे थे। आ, मुझे भी थोड़ा सा रेस्ट चाहिए था तो ठीक है कभी कभी बाहर खाना चलता है। वैसे तो कोविड के टाइम में सेफ़ नहीं है बाहर खाना बट घर में बनने का कोई ये था नहीं कि मैं बनाती खाना और कोई है भी नहीं मेरे अलावा माँ जी भी चली गई हैं। तो उनकी तो वैसे भी तबीयत ख़राब थी तो उनसे कुछ बनता भी नहीं। तो इसीलिए ये लोग चले गए थे अपना रेस्टोरेंट में कुछ खा पी के आ गए और यहाँ पे ट्विंकल ने क्लिप अच्छी अच्छी निकाल ली <laughs> मुझे दिखाने के लिए कि मम्मी देखो आप देख कर आपके मुँह में पानी आएगा, हम लोगों ने ये खाया, वो खाया। मैंने बोला, चलो भाई अच्छा है, तुम लोगों ने खा लिया, मुझे भी एक दिन का रेस्ट मिल गया कभी कभार खा लिया करो बाहर। और मैंने अपने लिए, मेरा तो बिल्कुल भी खाने का मन नहीं था, मैंने अपने लिए बनाया बस ये कुछ नहीं, दूध और एक ब्रेड सेका था और बस यही खा के मैं रात को सो गई। तो फ्रेंड्स, वीडियो कुछ खास तो थी नहीं, बट अगर अच्छी लगे तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care friends.